My dear student, यदि आपकी परीक्षा इंग्लिश की लगी हुई है कल परसों या फिर आने वाले दिनों में, ठीक है, तो इस वीडियो से 90% जो प्रश्न है इसी वीडियो से आएंगे, गारंटी के साथ मैं बोल रहा हूं। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखते रहिएगा। यदि मान लीजिए कि आपका 75 नंबर का पूर्णांक होता है, और होता है 75 नंबर का, ठीक है, तो उसमें से 60 नंबर के जो प्रश्न हैं आज की इस वीडियो से आएंगे, वो हम आपको बताने वाले हैं। तो एंड तक जरूर देखा करिए यार, हम सोचते हैं कि आपको जानकारी पूरी मिलनी चाहिए, वो सारे क्वेश्चन हम आपको बता पाएँ जो आप लोग के एग्जाम में आने वाले हैं। वीडियो को लास्ट तक देखता ही नहीं कोई, लास्ट वाले क्वेश्चन छूट ही जाते हैं, इसीलिए आप लोग को कम नंबर मिलते हैं और किसी की वजह से नहीं। कम से कम हमने जो मेहनत की है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन तैयार किए उसको तो देखिए पूरा, ठीक है। ये पहले हम आप लोगों के समस्त एक यूनिवर्सिटी का मॉडल पेपर, question paper प्रस्तुत करेंगे इसी वर्ष 2024 का। उसके बाद हमने क्वेश्चन आंसर वाली वीडियो, मतलब कि क्वेश्चन आंसर वाली पीडीएफ भी तैयार की है इन सभी का, वो भी हम आपको देने वाले हैं। उसमें से कौन-कौन से क्वेश्चन आएंगे वो भी बताएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। देख लीजिए पूर्व के तौर पर यहाँ पर पूरी जानकारी लिखिए। सेमेस्टर आपका फर्स्ट है, बीए जो भी हमारे बीए फर्स्ट ईयर के फर्स्ट सेमेस्टर के छात्र जिनको 2024 में परीक्षा देनी, इंग्लिश सब्जेक्ट है, प्रश्न पत्र का नाम है English prose and writing skill. तो इसी से जुड़े सारे क्वेश्चन होंगे। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे वेरी शॉर्ट टाइप के क्वेश्चन, फिर लॉन्ग टाइप, फिर ठीक है, और फिर उसके बाद हम, अ, शुरू करेंगे वेरी वेरी, ठीक है, अ, long type question. Okay, very short यानी कि अति लघु उत्तरीय का पहला प्रश्न हिंदी में बोले तो लिखा है कि क्वेश्चन की write in brief the contribution of Raja Rao to Indian English fiction. ये क्वेश्चन ध्यान से सुन लीजिए, ये क्वेश्चन ये कह रहा है कि जो भी, ए, मतलब कि जो राजा राव जी थे, इनका जो भारतीय इंग्लिश साहित्य है, ठीक है, इसमें इनका क्या योगदान रहा है, ठीक है, कहानी में, आत्मकथा में, उपन्यास में, ठीक है, इन सभी में जो राजा राव हैं इनका क्या योगदान रहा है, ठीक है, क्या कंट्रीब्यूशन रहा, क्या योगदान रहा, उसके बारे में आपको ब्रीफ यानी कि कम शब्दों में आपको बताना है, ठीक है। महत्वपूर्ण प्रश्न है, ध्यान रखेंगे। ओके, और अगला प्रश्न है कि देखिए ये कभी कदार आने वाला क्वेश्चन हमेशा नहीं फंसता है, तो इसलिए हम इसको गारंटी नहीं लेंगे कि आएगा ही आएगा, लेकिन कुछ क्वेश्चन ऐसे होंगे जो गारंटी वाले होंगे, उसको मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि भैया कि what do you know about, ठीक है, मालगुडी। तो आपकी जानकारी के लिए बता दें, मालगुडी एक स्टोरी का नाम है, ठीक है, और इस स्टोरी के जो राइटर हैं, अ, मतलब कि जिन्होंने इसको लिखा है, उनका नाम है आर के नारायण, ठीक है, जो कि 1943 में ये जो स्टोरी है वो पब्लिश की गई थी, या फिर कह सकते हैं कि रिलीज की गई थी, ठीक है। तो ध्यान से सुनेंगे, आपको ये क्वेश्चन यही कह रहा है कि आप जो मालगुडी एक स्टोरी है, कहानी है, उसके बारे में आप क्या जानते हैं, वही आपको लिखना है। तो सिंपल सा उत्तर पहले बेसिक लिख लेंगे कि मालगुडी जो है एक, ठीक है, स्टोरी है, शॉर्ट स्टोरी है, ठीक है, शॉर्ट स्टोरी है, जिसके राइटर बाई या फिर written by R K Narayan ji हैं, और ये पब्लिश्ड इन, अ, 1943, ठीक है, ए, में पब्लिश हुई थी। तो इस प्रकार बेसिक सा परिचय लिखेंगे, बाकी इसमें क्या होता थोड़ा परिचय लिख देंगे तो बस पूरे नंबर मिल जाएंगे। हालांकि ये क्वेश्चन हमेशा नहीं रिपीट होता, लेकिन वो क्वेश्चन आया था तो मैंने सोचा आपको जानकारी थोड़ी दे देते हैं, ठीक है।
अगला क्वेश्चन क्या है कि brief discuss the contribution of Mulk Raj Anand towards the growth of Indian English writing. ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार परीक्षा में आ चुका है, तो इस पर आपको जरूर फोकस करना है, ठीक है। ये क्वेश्चन ये कह रहा है कि जो मुल्क राज आनंद भारतीय अंग्रेज, मतलब कि ये क्वेश्चन कह रहा है, ध्यान से सुनेंगे, जो मुल्क राज हैं, ठीक है, मुल्क राज आनंद एक प्रमुख, अ, इंग्लिश के राइटर हैं, ठीक है, और जिसको आप लोग बोलते हैं पोएट, ठीक है, कवि हैं और राइटर हैं। तो इनका क्या योगदान रहा है जो भारतीय इंग्लिश राइटिंग, मतलब कि जो इंग्लिश साहित्य रहा, सॉरी हाँ, भारतीय इंग्लिश जो साहित्य रहा है उसमें इसको ग्रोथ, ग्रोथ का मतलब आप लोग समझ रहे हैं ना, विकास, ठीक है, उसका डेवलपमेंट, विकास, ग्रोथ में इनका क्या योगदान रहा है। यानी कि मुल्क राज आनंद जो कि एक पोएट हैं, इनका जो इंडियन इंग्लिश राइटिंग यानी कि जो इंग्लिश का जो साहित्य है उसमें इनका क्या योगदान रहा है, तो ये क्वेश्चन आपको लिखना है, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, कई बार आ चुका, ध्यान रखेंगे। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भैया कि brief discuss type of letters, यानी कि आपको जो लेटर होते हैं उनके टाइप यानी कि कितने प्रकार के पत्र होते हैं उनके बारे में लिखना है और उसके बारे में थोड़ा परिचय भी लिखना है, यानी कि आपको पत्र के प्रकार लिखना है, एक तरीके से समझ लीजिए इस प्रकार, ठीक है। और मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, इससे पहले भी हमने वीडियो बनाई है, ठीक है, तो उसमें जो जो मैंने, इससे पहले मैंने महासंग्राम वीडियो बनाई थी इंग्लिश की, उसमें जो जो मैंने क्वेश्चन बताए थे वही इस Model Paper में पूछे गए हैं और आपकी भी परीक्षा में वही क्वेश्चन आएंगे, ठीक है, जो जो मैं आपको बताऊंगा। ध्यान से सुन लीजिए, बाद में मत बोलिएगा कि सर आपने जो बताया था वो आया नहीं, या फिर आप सर बताते तो हम तैयार कर लेते, ठीक है। तो सुन लीजिए ध्यान से, जो जो मैं क्वेश्चन बता चुका हूँ उस वही Model Paper में इसमें पूछे गए हैं, और इस Model Paper में जो जो मैं क्वेश्चन बताऊँगा या फिर अन्य अलग से कुछ क्वेश्चन मैं आपको बताऊँगा पीडीएफ से, वो आपको तैयार करना, आपको पक्का सफलता मिलेगी आपके एग्जाम में, ठीक है। तो ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसका जो आंसर है हमारी महासंग्राम पीडीएफ में इंक्लूडेड है, तो ये अभी जान लीजिए कि महत्वपूर्ण है कि नहीं। तो कुल मिला के ये महत्वपूर्ण कैटेगरी का क्वेश्चन है। अगला है कि discuss any three types of prose write, ठीक है, राइटिंग्स। ये क्वेश्चन यह कह रहा है कि गद्य लेखन के किन्हीं तीन प्रकारों के बारे में बताइए या फिर तीन प्रकारों के बारे में चर्चा कीजिए। Discuss any three types of prose writing, यानी कि गद्य लेखन के बारे में आपको लिखना है। गद्य लेखन के जो प्रकार हैं तीन प्रकारों के बारे में लिखना है। ये भी पॉपुलर क्वेश्चन है, कई बार आ चुका है, ध्यान रखेंगे, ठीक है। और अगला क्वेश्चन है, ध्यान से सुनेंगे। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि डिफाइन, ये क्वेश्चन भी कई बार आ चुका है, ठीक है, हंड्रेड परसेंट फंसेगा, ये उम्मीद पूरी है, नाइन्टी नाइन परसेंट उम्मीद है फंसेगा। डिफाइन, ठीक है, ट्रेवलॉग। ट्रेवलॉग का मतलब होता है यात्रा वृत्तांत। यात्रा वृत्तांत आपने हिंदी में तो सुना ही होगा। यात्रा वृत्तांत एक हिंदी गद्य की विधा है, ठीक है। क्या है?
हिंदी गद्य की एक विधा है, जैसे कि उपन्यास, नाटक, ठीक है, आत्मकथा, एकांकी, कहानी, ये सब विधाएं होती हैं। उसी तरह यात्रा वृत्तांत भी एक विधा होती है, ठीक है। तो मतलब कि ट्रेवल लोक का मतलब होता है, ठीक है, ट्रेवल लोक का मतलब होता है यात्रा वृत्तांत, ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे। तो इसी के बारे में लिखना मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन, ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि डिफाइन, इसका भी उत्तर हमने महासंग्राम पीडीएफ में तैयार कर लिया, अभी हम आपको बता रहे हैं, पहले इसमें से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन तो आपको बता दें कौन कौन से आपको तैयार करना है, फिर हम आते हैं उस पर भी। नेक्स्ट क्वेश्चन की डिफाइन, ठीक है, एन, ठीक है, N S dot, sorry, define anecdote के बारे में आपको लिखना है। ये क्वेश्चन कभी कदार आता तो आप चाहे तो इसको इग्नोर कर सकते हैं, ठीक है, ये मेरे कोटिंग इतना महत्वपूर्ण नहीं, ठीक है। एन ए, ठीक है, एन एस डोट का मतलब हो, ठीक है, एन एस डोट का मतलब होता है उपाख्यान, ठीक है। तो ये इतना महत्वपूर्ण नहीं, मेरी जानकारी के अनुसार नहीं आया, बाकी आपकी इच्छा आप तैयार भी कर सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि what is plot in a story, ठीक है, तो ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, कई बार प्रश्न आ चुका है परीक्षा में, ठीक है, प्लॉट से जुड़ा आएगा पक्का तय है, इसको भी आपको तैयार कर लेना, इसका भी उत्तर हमारी महासंग्राम पीडीएफ में मिलेगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भैया डिफाइन, ठीक है, ध्यान से सुनेंगे, define aphoristic style give an example, मतलब कि एग्जाम्पल के साथ आपको बताना है। कहने का मतलब है कि ठीक है, अफोरिस्टिक का मतलब होता है सूक्ति, ठीक है, और इसके बारे में आपको लिखना है कि इसका अर्थ क्या होता है, उसके बाद इसका उदाहरण भी आपको देना है, ठीक है। संक्षिप्त में सूक्त क्या है ये आपको लिखना है कि सूक्त शैली जो होती है इसकी परिभाषा दीजिए, ठीक है, सूक्त जो शैली होती है, ठीक है, स्टाइल का मतलब शैली और अफोरिस्टिक मतलब होता है, ठीक है, अफोरिस्टिक, ठीक है, अफोरिस्टिक का मतलब होता है सूक्त, ठीक है, तो आपको सूक्त शैली की परिभाषा देना है और इसका एक उदाहरण रखना है, वही क्वेश्चन कह रहा है, ठीक है। तो कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता, तो आप इग्नोर कर सकते हैं, लेकिन नेक्स्ट क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट जो कि हमेशा आता ही आता है, कि ध्यान से सुनेंगे कि व्हाट इज दी, ठीक है, सिग्निफिक, अरे क्या बोलते हैं इसको, याद कर लेते हैं फिर से, what is the significance of the, ठीक है, यहाँ पर लिखा है लिटिल द लास्ट लीफ, ये यहाँ पर एल लिखा है लेकिन यहाँ पर इन्होंने से मिस प्रिंटिंग हुई है, इसको टाइटल बोलते हैं। देखिए मैंने लिटिल लिटिल तो ऐसे स्पेलिंग होती नहीं है, ठीक है, तो ये है टाइटल यहाँ पर, लेकिन जो मिस प्रिंट हुआ है इन लोगों से, ठीक है, तो द लिट, ठीक है, टाइटल दी लास्ट लीफ, यानी कि जो एक आपके सिलेबस में भी फर्स्ट ईयर के फर्स्ट सेमेस्टर में एक जो द लास्ट लीफ एक लेसन है, ठीक है, उसका क्या महत्व है इसके शीर्षक के, ठीक है, शीर्षक का क्या महत्व है उसी के बारे में लिखना क्वेश्चन है, ठीक है, उसी के बारे में महत्व लिखना है और महत्वपूर्ण प्रश्न है, ध्यान रखेंगे, कई बार आ चुका है एग्जाम में, ठीक है, ये फंसेगा पक्का, द लास्ट लीफ से जुड़ा है क्वेश्चन, ओके। अब आ जाएंगे हम लघु उत्तरे, जिनको बोलते हैं कि शॉर्ट टाइप क्वेश्चन। अभी तक वेरी शॉर्ट थे, अब शॉर्ट टाइप के क्वेश्चन आएंगे जिनको लघु उत्तरे बोलते हैं हिंदी में, ठीक है।
तो शॉर्ट टाइप का यानी कि लघु उत्तरीय का पहला प्रश्न है कि draw a character sketch of Shiv, ठीक है। तो ये भी हमेशा नहीं आता, लेकिन कभी कभार फंस जाता, तो आप पढ़ भी सकते हैं, इसको इग्नोर भी कर सकते हैं। फिलहाल इसका भी उत्तर हमारे महासंग्राम पीडीएफ में मिलने वाला है, ठीक है। तो इतना महत्वपूर्ण नहीं, आप लोग उस हिसाब से तैयार करेंगे, ठीक है। अगला मोस्ट इंपॉर्टेंट है जो कि कई बार आ चुका है कि how does the horse serve as a true friend and companion to Lona, ठीक है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, कई बार आ चुका है एग्जाम में, इसको जरूर ध्यान देना आप सभी को। Friend and companion to Lona, ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, कई बार आ चुका है, इसको ध्यान रखेंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि ध्यान से सुनेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न ये भी है कि how is casteism highlighted in the story the barber, ठीक है, बारबर्स ट्रेड यूनियन, ठीक है। तो बारबर से जुड़ा भी ये क्वेश्चन आता है, ध्यान रखेंगे, इसका भी उत्तर हमारी महासंग्राम पीडीएफ में भी आपको मिलेगा, ये भी कई बार आ चुका है एग्जाम में, ठीक है। इसी मॉडल पेपर में नहीं, इसी यूनिवर्सिटी, एक यूनिवर्सिटी का पेपर है, हालांकि हर यूनिवर्सिटियों में लगभग लगभग प्रश्न पूछा जा चुका है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मतलब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि how did the villagers react after Nambi stop telling stories, ठीक है। तो ये कभी कभार आता है, आप इसे इग्नोर भी कर सकते हैं। और अब आपको नेक्स्ट क्वेश्चन इस प्रकार का देखेंगे जिनको आप लोगों को, जिनको बोलते हैं एक्सप्लेन दी फ्लो, ठीक है, following lines with reference to the context, ठीक है। मतलब कि जैसे कि हिंदी में आपको संदर्भ सहित व्याख्या करने के लिए कुछ पैराग्राफ दिए जाते हैं, सेम उसी तरह इंग्लिश में भी कुछ आपको पैराग्राफ और कुछ आपको लाइनें दी जाती है जिनकी आप लोगों को explanation plus reference plus context लिखना होता है, ठीक है, यानी कि संदर्भ सहित व्याख्या करनी होती है। तो ये क्वेश्चन ये कह रहा है कि भैया जो पैराग्राफ है या फिर ये जो लाइन है, ठीक है, ये किस लेसन से ली गई है, बी ए फर्स्ट ईयर के फर्स्ट सेमेस्टर के किस लेसन से ली गई है और इस लाइन के राइटर यानी कि लेखक कौन है, ठीक है। तो कुल मिला के ध्यान से सुनेंगे, रेफरेंस में आपको लिखना है संदर्भ, रेफरेंस का हिंदी मतलब होता है संदर्भ और कॉन्टेस्ट का मतलब होता है आप सभी का क्या, प्रसंग, ठीक है, सुन लीजिए प्रसंग। और जो आपका ये एक्सप्लेन होता है इसका मतलब होता है व्याख्या, ठीक है। तो आपको पहले तो रेफरेंस में यही सब लिखना पड़ेगा, ठीक है, कि एक मतलब किस लेसन लिया गया, राइटर बाई कौन है, उसके बाद आपको प्रसंग में लिखना होगा कि मेन मुद्दा क्या है इस लाइन का, उसके बाद एक्सप्लेनेशन व्याख्या में आपको इसका एक्सप्लेन करना पड़ेगा कि इसका मतलब क्या है, ठीक है, यही आपको लिखना पड़ता है, ठीक है। तो करीब करीब चार पैराग्राफ दिए जाते हैं, कुछ यूनिवर्सिटी में दो ही दिए जाते हैं, किसी एक का आप लोगों को संदर्भ सहित यानी कि एक्सप्लेन रेफरेंस एंड कॉन्टेस्ट लिखना होता है, ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे। अगला मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कई बार आ चुका है कि discuss autobiographical elements in the essay dream children, कई बार आ चुका है, इसके बारे में आपको जरूर तैयार कर लेना, हंड्रेड परसेंट श्योर है कि फंसेगा फंसेगा। और आपको एक लेटर लिखने के लिए आएगा, जैसे इसमें क्वेश्चन है कि write an R T I application to get information on expense, ठीक है, इनकर्ड, ठीक है, in accord from the sports fund of the college. तो ये कई बार मतलब कि एप्लीकेशन कोई भी लिखने के लिए आ सकता है, तो एप्लीकेशन की कोई गारंटी नहीं भैया यही आ जाए, आर टी आई में एप्लीकेशन लिखने के लिए आ जाए, या फिर किसी के लिए मतलब कि आप कोई भी एप्लीकेशन लिखने के लिए आ सकता हो सकता है कि आपकी परीक्षा में आ जाए कि मान लीजिए कि आपको अवकाश लेना है, यानी कि आपको छुट्टी लेनी है, उसके लिए एक एप्लीकेशन लिखिए। फिर क्वेश्चन हो सकता है कि अगर आपको कहीं पर फ्रेंड के शादी में जाना है तो उसके लिए एक लेटर लिखिए, तो वो लेटर लिखने के लिए आ सकता है। या फिर आप अपनी फ़ीस जो है वो माफ़ कराना चाह रहे हैं तो उसके लिए लेटर लिखने के लिए आ सकता है। तो कोई भी लेटर आ सकता है, उसको आप अपने अकॉर्डिंग तैयार करेंगे, क्योंकि कंफर्म नहीं होता कि कौन सा लेटर आएगा, ठीक है, ध्यान रखेंगे। उसके बाद आपको लॉन्ग टाइप यानी कि वेरी लॉन्ग टाइप जिसको बोलते हैं, यानी कि ठीक है, इनका उत्तर देना होता है, जिनको हिंदी में बोलते हैं विस्तृत उत्तर या फिर दीर्घ उत्तर। तो इसमें पहला प्रश्न जो बहुत ही महत्वपूर्ण है कि discuss Charles Lamb as a an, ठीक है, एसेस्ट, यानी कि एसेस्ट, एसेस्ट का मतलब होता है कि निबंध, ठीक है, निबंधकार के रूप में। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। चार्ल्स लैम्ब जो कि प्रमुख राइटर और पोएट हैं इंग्लिश साहित्य के, इंग्लिश लिटरेचर के, तो ध्यान रखेंगे, इससे जुड़ा क्वेश्चन आता ही आता है। और नेक्स्ट क्वेश्चन भी बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है जो कि शेक्सपियर से जुड़ा क्वेश्चन ये भी हमेशा फंसता है, जिसको भी आपको तैयार कर लेना, विलियम शेक्सपियर से जुड़ा, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भैया how does Addison, ठीक है, portray the character of Sir Rogers at church, ये भी पॉपुलर क्वेश्चन, ये भी परीक्षा में फंसेगा, ठीक है। और अगला है कि discuss the prose style of, ठीक है, फ्रांसिस बेकन, ये भी क्वेश्चन कई बार आ चुका है, ठीक है। तो ये सब आपको तैयार कर लेना, खास करके जो लॉन्ग टाइप वाले क्वेश्चन है इन चारों को आपको ज़रूर तैयार कर लेना, पक्का फंसेगा फंसेगा, ठीक है, ये सारे क्वेश्चन। और इन सभी का जो आंसर आपको कहीं जाने की आवश्यकता नहीं, हम पीडीएफ में आपको प्रोवाइड करा दे रहे हैं। बाकी जो जो मैंने क्वेश्चन ऊपर से बताए इनका आंसर हमारी पीडीएफ में मिल जाएगा। हो सकता है कि आप दो क्वेश्चन का ना मिले तो उसको आपको इंटरनेट पर सर्च कर लेना, बाकी सभी का मिल जाएगा। इसके अलावा अन्य भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो पिछले सालों में कई बार आ चुके हैं और इस बार आने की संभावना है, उनको मैंने तैयार करके आप सभी लोगों के समक्ष प्रस्तुत करने का प्रयास किया। तो चलिए हम आपको पीडीएफ भी दिखा देते हैं। ओके, तो ये रही वो पीडीएफ जिसमें मतलब जो मॉडल पेपर में क्वेश्चन दिए गए हैं लगभग लगभग सभी का आंसर इसी पीडीएफ में आपको मिल जाएगा, ठीक है। और उसके अलावा अन्य भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसमें इंक्लूड किए गए हैं जो कि आपके एग्जाम के नज़रिए से मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जिनको आपको तैयार कर लेना है। ये जो पूरी की पूरी पीडीएफ है आपको हम Telegram व्हाट्सअप पे डाल देंगे, तो वहाँ पे डाउनलोड करके आप लोग इन सभी क्वेश्चनों का आंसर तैयार कर लीजिएगा। मैं भरोसा दिला रहा हूँ आपको बहुत ही ज़्यादा हेल्प मिलेगी। आप लोग परीक्षा देकर आएंगे तब बताएंगे कि यहाँ पर आपने जो बताया था वो आया ही आया था। देख लीजिए, ठीक है, फ्रांसिस बेकन से जुड़ा क्वेश्चन तैयार कर लेंगे। देखिए आपके मॉडल पेपर ऊपर पूछा गया था, देख लीजिए उसी का उत्तर है, ठीक है। तो इस प्रकार आपको तैयार कर लेना है। बाकी हमारे भी इंग्लिश कपिल शर्मा से कोई कम नहीं है, हम इतना एक्सपर्ट नहीं है ना, हम इंग्लिश के टीचर हैं, ठीक है। तो इसलिए थोड़ा जो वर्ड्स हैं वो बाय मिस्टेक बोलने में, ठीक है, रॉन्ग हुए हैं, तो उसके लिए सॉरी सॉरी, ओके। बाकी हमने वो सारे क्वेश्चन आपको बताने का प्रयास किया जो पिछले सालों में कई बार पूछे जा चुके हैं, इस बार आने की संभावना है। देख लीजिए ट्रेवल लॉग, यानी कि ट्रेवल लॉग का मतलब होता है यात्रा वृत्तांत, ठीक है, ये उसी का आंसर है, ठीक है। तो आप लोग इसका वो तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। तो इसी प्रकार सारे क्वेश्चन आएंगे, पीडीएफ आपको टेली व्हाट्सएप पे मिल जाएगी, कोई क्वेश्चन जरूर पूछिए, और मिलते हैं एक और नए वीडियो में। जय हिंद।